हमेशा हस्बैंड ही गलत होते हैं, वाइफ गलत नहीं होती। मेंटेनेंस खर्चा मांग रही है, मेंटेनेंस चार्ज मांग रही है पवन सिंह की वाइफ, या और भी कोई मांगेगा, मेंटेनेंस चार्ज मांगता है, कोई वाइफ मांगती है, तो वो क्या कितना जायज़ है, कितना सही है, और क्या ये प्रावधान में है कि मेंटेनेंस चार्ज मिलेगा उनको, तलाक या हो या ना हो?
चूँकि वो हिंदू हैं इसलिए इनका तलाक का जो मामला है, हिंदू मैरिज,
इसमें भी हिंदू और मुस्लिम तलाक होता है क्या?
हाँ जी हाँ, बिल्कुल होता है। हिंदुओं का तलाक का प्रोविज़न अलग है और मुस्लिम भाइयों बहनों के लिए तलाक का प्रोविज़न अलग है। ठीक,
क्या है थोड़ा बताइए, समझाइए। या किस ग्राउंड पे पति तलाक के लिए जा सकता है और किस बिहाफ और किस ग्राउंड पे पत्नी तलाक के लिए जा सकती है?
सबसे घृणित कार्य माना गया है। जो पैगंबर मोहम्मद के पास जब एक महिला गई, उन्होंने पूछा कि मैं अपने पति के साथ नहीं रहना चाहती हूँ, तो उन्होंने कहा कि तलाक सबसे घृणित कार्य है, इस तलाक नहीं देना चाहिए। लेकिन
तलाक आखिर क्या है, तलाक कैसे होता है, कैसे रजामंदी होती है? दोनों पक्ष के द्वारा रजामंदी के बाद तलाक होता है, या एक पक्ष अगर राजी है तो तलाक हो गया, दूसरा पक्ष राजी नहीं है तो फिर तलाक रुक गया, क्या होता है?
जिस गुलदस्ता में कांटे ज़्यादा हो जाए, फूल न रहे, तो ऐसे गुलदस्ता को फेंक देना ही बेहतर होता है।
तलाक का केस कहाँ जाता है, कौन से सेक्शन या कौन से कोर्ट के ये में जाता है? Bihar और उत्तर प्रदेश के साथ पूरे भोजपुरी जगत में और साथ ही साथ पूरे देश और विदेश में पवन सिंह सुपरस्टार का डंका बजता है। जिस तरीके से पवन सिंह के गाने पूरे देश और विदेश में चलते हैं, वहीं निजी लाइफ में उनके साथ दरार पैदा हो गया है। जिस तरीके से पत्नी ज्योति सिंह के साथ उनके तलाक प्रकरण का अभी मामला चल रहा है, इसमें कई सारे खुलासे होने अभी बाकी हैं। और ये सारी चीजें, आखिर तलाक क्यों होता है, तलाक का किस तरीके से उसमें कई सारे एक्ट होते हैं, क्या कहता है लॉ, ये सारी चीजें जानने के लिए हम आ चुके हैं अभी संजय विराट, जो कि आरा सिविल कोर्ट का अधिवक्ता हैं, मशहूर कोचिंग सेंटर भी ये चलाते हैं जिसमें अधिवक्ताओं को पढ़ाते हैं, सिखाते हैं लॉ के बारे में, जो कि विराट कोचिंग के नाम से है और आरा के हैं। तो चलिए इनसे जानते हैं कि आखिर तलाक होता कैसे है, तलाक का प्रोविजन कैसे है, तलाक में क्या कुछ होता है। ये सारी चीजें जानना आप लोगों के लिए भी जरूरी है, आम लोगों के लिए भी जरूरी है, क्योंकि कब क्या हो जाएगा घटना ये कोई नहीं जानता। बाकी नमस्कार, आप देख रहे हैं AshaEkBharat, मैं रैना सिंह। और चलिए बात करते हैं तलाक और जिस तरीके से वो पैसे की भी डिमांड कर रही हैं, उस पैसे का डिमांड कितना जायज है और क्या हो सकता है उस पैसे को लेके, और भी कई सारी चीजें जो हैं वो सारी चीजें हम जानेंगे। कौन गलत है, आखिर कौन सही हो सकता है, लड़का पक्ष या लड़की पक्ष, क्या लगता है, ये सारी चीजें चलिए बात करते हैं। सर, सबसे पहले आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद और आपके दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत सारा अभी प्रकरण चल रहा है। अभी तो भोजपुरी जो सुपरस्टार हैं, एक्टर हैं, उनका प्रकरण जो चल रहा है तलाक का, कई सारे लोग जानना चाह रहे हैं कि आखिर ये तलाक जो है इसमें इस ये कौन से कोर्ट में जाता है? सबसे पहला सवाल, ये तलाक जो है, तलाक का केस कहाँ जाता है, कौन से सेक्शन या कौन से कोर्ट के ये में जा, जाता है?
देखिए, विवाह तलाक से संबंधित जो मामले होते हैं ये फैमिली कोर्ट में जाते हैं, ठीक है। हाँ,
फैमिली कोर्ट में। उस फैमिली कोर्ट में क्या कुछ होता है, किस तरीके से वो केस जाता है और क्या अलग है वो फैमिली कोर्ट बाकी जो क्रिमिनल कोर्ट, क्रिमिनल कोर्ट भी होते होंगे या और भी जो भी कोर्ट है, उन लोगों से क्या अलग है फैमिली कोर्ट?
अब देखिए, मामले दो तरह के सामान्यतः होते हैं। एक सिविल मामले जिसको सिविल कोर्ट देखता है, और एक मामला होता है क्रिमिनल मामला जिसको क्रिमिनल कोर्ट देखता है। और उसी में एक होता है मामला फैमिली, जिससे विवाह है, तलाक है, उससे मेंटेनेंस है, तो उसको देखने के लिए एक फैमिली कोर्ट का भी स्थापना होता है, किया गया है।
फैमिली कोर्ट में अभी जो ये मामला गया है, इससे ही रिलेटेड हम तलाक के बारे में भी पूछेंगे। तलाक आखिर क्या है, तलाक कैसे होता है, कैसे रजामंदी होती है, दोनों पक्ष के द्वारा रजामंदी के बाद तलाक होता है या एक पक्ष अगर राजी है तो तलाक हो गया, दूसरा पक्ष राजी नहीं है तो फिर तलाक रुक गया, क्या होता है?
देखिए, तलाक का जो प्रोविज़न है, हम हमें जहाँ तक लगता है, चूँकि आप जोड़ कर देख रहे हैं स्टार पवन सिंह के नाम से, तो चूँकि वो हिंदू हैं इसलिए इनका तलाक का जो मामला है हिंदू मैरिज,
इसमें भी हिंदू और मुस्लिम तलाक होता है क्या?
हाँ जी हाँ, बिल्कुल होता है। हिंदुओं का तलाक का प्रोविज़न अलग है और मुस्लिम भाइयों बहनों के लिए तलाक का प्रोविज़न अलग है, ठीक, दोनों बता देते हैं।
क्या है थोड़ा बताइए, समझाइए।
तो चूँकि पवन सिंह हिंदू है तो इनका जो मामला है हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन तेरह के तहत चलेगा। यदि पवन सिंह और उनके पत्नी में सहमति के आधार पर तलाक होती है तो ये सेक्शन तेरह बी के तहत उनका मामला चलेगा फैमिली कोर्ट में।
लेकिन उनके वकील से हमारी बात हुई, जो पवन सिंह के वकील हैं, तो उन्होंने कहा कि पहले उनकी वाइफ राजी हो गई थी, लेकिन उसके बाद जो है वो अब मेंटेनेंस खर्चा जो है, चार्ज जो है साढ़े तीन लाख रुपए महीना वो मांग रही हैं। और अब वो आ, जो अभी पेशी हुई थी उसमें उन्होंने तलाक पे कुछ चर्चा ही नहीं किया, वो मेंटेनेंस के बारे में सिर्फ चर्चा की और मेंटेनेंस के बारे में वो सिर्फ कहा गया उनके द्वारा।
देखिए, तलाक का जो ग्राउंड है, कानून जो कहता है हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन तेरह, उसमें है कि पति और पत्नी दोनों दस से ग्यारह ग्राउंड दिए गए हैं जिस पर दोनों जा सकते हैं तलाक के लिए,
थोड़ा सा डिटेल अगर हो तो दिखाइए हमें। हम्म, जी।
ठीक है। तो ये हो गया। और पत्नी को भी अलग से चार ग्राउंड दिया गया है। तो ये पति और पत्नी अगर कंसेंट से जाते हैं तो सेक्शन तेरह बी के तहत जाएंगे। अब मामला चूंकि मैं उनका एडवोकेट नहीं हूँ, ना पवन सिंह का हूँ, ना शायद उनकी पत्नी का नाम ज्योति सिंह, मैं ना मैं ज्योति सिंह का हूँ, इसलिए मैं उन लोगों पर कोई टीका टिप्पणी नहीं कर सकता।
नहीं नहीं, हम जनरली हम समझ रहे हैं।
मामला चूंकि न्यायालय में है तो न्यायालय के विषय वस्तु के अंतर्गत है, तो न्यायालय के मामले में हस्तक्षेप नहीं करते। लेकिन चूंकि आपने न्यायिक प्रोविजन क्या है, ये बात पूछा है।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, आम लोग भी अगर जाते हैं, जो अगर पवन सिंह अभी तो ये जो प्रकरण चल रहा है वो स्टार हैं, सुपरस्टार है, तो इसलिए ये बातें चल रही हैं, लेकिन आम लोग भी अगर तलाक के लिए जाते हैं, पति और वाइफ जाती है, तो किस तरीके से क्या कुछ झेलना पड़ता है, ये सारी चीज़ें उन लोगों के लिए भी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगा, इसलिए हम आपके पास आए।
तो ये प्रोविजन है जी। देखिए, तलाक जो है ना, चाहे हिंदू हो चाहे मुस्लिम हो, इसको कभी अच्छा नहीं माना गया है। मुस्लिम लोगों को भी आप उठा के देखिएगा,
उन लोगों का क्या प्रोविजन है?
सबसे घृणित कार्य माना गया है। जो पैगंबर मोहम्मद के पास जब एक महिला गई, उन्होंने पूछा कि मैं अपने पति के साथ नहीं रहना चाहती हूँ, तो उन्होंने कहा कि तलाक सबसे घृणित कार्य है, इस तलाक नहीं देना चाहिए। लेकिन यदि विशेष कोई परिस्थिति हो तो चाहे हिंदू हो या मुस्लिम हो, तलाक दिया जा सकता है। तो वह विशेष परिस्थितियाँ यही बताई गई है हिंदू मैरिज एक्ट में।
अगला सवाल ये है, जो वो मेंटेनेंस खर्चा मांग रही है, मेंटेनेंस चार्ज मांग रही है पवन सिंह की वाइफ, या और भी कोई मांगेगा, मेंटेनेंस चार्ज मांगता है, कोई वाइफ मांगती है, तो वो क्या कितना जायज़ है, कितना सही है, और क्या ये प्रावधान में है कि मेंटेनेंस चार्ज मिलेगा उनको, तलाक या हो या ना हो?
बिल्कुल प्रावधान है। यदि कोई पत्नी वैलिड मैरिज है, लीगल मैरिज है, ठीक है, अब तो रिलेशनशिप रहने पर भी हो जा रहा है, लेकिन जो कानून कह रहा है कि यदि शादी जो है विधि पूर्वक हुई है और वैधानिक शादी है, तो पत्नी चाहेगी तो हर हाल में वो मेंटेनेंस ले सकती है। अब कितना मेंटेनेंस मिलेगा, ये आपका सवाल था, तो ये न्यायालय के विवेक के ऊपर डिपेंड करता है कि दोनों पक्षकारों का सोशल स्टेटस क्या है, कि देने वाला कितना सक्षम है, दे सकता है कि नहीं, लेने वाला सक्षम है कि उसको लेने का हकदार है कि नहीं। ये एविडेंस एक्ट भी सेक्शन बारह बोलता है।
तो मतलब अभी जो साढ़े तीन लाख जो वो डिमांड की है, ये ज़रूरी नहीं है कि उनको उतना मिलेगा ही मिलेगा महीने में, या नहीं भी मिल सकता है या कम भी मिल सकता है, ये भी हो सकता है।
मिलना तो है ये है, लेकिन साढ़े तीन लाख या तीन लाख मांगे हैं जो भी उनकी पत्नी है, तो ये न्यायालय के विवेक के ऊपर डिपेंड करता है। सारे परिस्थितियों को न्यायालय देखने के बाद ही ये डिसीजन करेगा कि इनको कितना मिलना चाहिए। हाँ, लेकिन ये प्रोविज़न है हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन चौबीस और पच्चीस में ये इस तरह का प्रोविज़न है मेंटेनेंस के लिए।
चौबीस और पच्चीस में है।
हाँ, सेक्शन हिंदू मैरिज एक्ट का सेक्शन चौबीस कहता है अस्थायी भरण पोषण, अब पच्चीस कहता है अस्थायी भरण पोषण।
अच्छा,
इस तरह का प्रोविज़न है, इससे इनकार नहीं है।
चौबीस और पच्चीस में डिफरेंस क्या है?
मंथली मेंटेनेंस का चलता है, जैसे आप बोले कि मंथली मेंटेनेंस मांग रही है, और पच्चीस का आता है कि जब एक बार वो डाइवोर्स होता है तो हम उसको पढ़ाते हैं तो बोलते हैं O T S, one time settlement, ठीक है, कि अगर मान लें कि किसी का अब होना नहीं चाहिए समाज में इस तरह का तलाक, लेकिन जब होता है तो पति को एक मुश्त कुछ पैसे देना पड़ता है, जिससे वहाँ से दोनों का रिलेशन समाप्त हो जाता
ये ये डिपेंड करता है कि पत्नी कौन सा लगा रही है, चौबीस लगा रही है या पच्चीस लगा रही है।
है। नहीं नहीं, ये तो ये तो मांग की है तो ये चौबीस के तहत आएगा।
ये चौबीस के तहत मतलब पच्चीस भी कोई मांगता हो।
जब इनका तलाक डाइवोर्स ग्राउंड फाइनल हो जाएगा, डाइवोर्स होगा, तो उसमें पच्चीस के तहत वन टाइम सेटलमेंट कर देगा न्यायालय। विशेष सेक्शन चौदह क्या कहता है? कहता है कि यदि किसी व्यक्ति का शादी हुआ है तो एक साल के अंदर तलाक को फाइल नहीं कर सकता है, डाइवोर्स फाइल नहीं कर सकता है। लेकिन यदि कोई विशेष परिस्थिति हो तो एक साल के अंदर भी डाइवोर्स फाइल किया जा सकता है। तो अगर कोई पीड़ित है, चाहे पति पीड़ित हो या पत्नी पीड़ित हो, तो पीड़ित है तभी न्यायालय जाता है डाइवोर्स के लिए। सामान्यतः तो कोई जाता नहीं है, कोई ना कोई एक पक्षकार होता है, ज़्यादा होता है, और ऐसे मामले में खासतौर दोनों होता है, ठीक है। तो फिर जब विशेष परिस्थितियाँ हो जाती है तो तलाक तलाक ही एक विकल्प रास्ता है। इसलिए कहा गया है कि जिस फूल में, जिस गुलदस्ता में कांटे ज़्यादा हो जाए, फूल न रहे, तो ऐसे गुलदस्ता को फेंक देना ही बेहतर होता है।
कितने देर या किस ग्राउंड पे पति तलाक के लिए जा सकता है और किस बिहाफ और किस ग्राउंड पे पत्नी तलाक के लिए जा सकती है? क्या
जैसे जैसे मान लीजिए क्रूरता है, क्रूरता दो तरह से होता है, एक मेंटली एक फिजिकली। जैसे पत्नी बार बार ताना दे रही है पति को, या पति बार बार ताना दे रहा है पत्नी को, तो इसको मेंटली क्रुएल्टी कहा जाता है। अब फिजिकल हो गया, पत्नी पति को मार रही है या पति पत्नी को मार रहा है, ठीक है, तो ये क्रुएल्टी के आधार पर पति भी जा सकता है डाइवोर्स के लिए या फिर पत्नी भी जा सकती है। ये डाइवोर्स के लिए दोनों का है। अभी त्यजन है, ठीक है, कोई संसार छोड़कर गृह त्याग देता है, यानी सन्यासी जीवन व्यतीत कर लेता है, धर्म त्याग देता है, हिंदू धर्म त्याग देता है, कोढ़ हो जाता है, ठीक है, संसारिक संसार संसर्गिक रोग हो जाता है, वायरल डिजीज हो जाता है जिसको बोलते हैं। तो उस परिस्थितियों में किसी एक पक्षकार को हो जाता है, इन परिस्थितियों में तो दूसरा अपोजिट पार्टी कोई जा सकता है। ये दोनों के लिए है।
हमेशा बहुत लोग तलाक के केस में कहा जाता है कि हस्बैंड ही गलत है, हस्बैंड ही मारते होंगे या हस्बैंड ही ये करते होंगे। आपको क्या लगता है सही में हमेशा हस्बैंड ही गलत होते हैं, वाइफ गलत नहीं होती?
अब ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हस्बैंड ही गलत हो, ऐसा कोई हम नहीं मानते हैं।
बहुत सारे केस आपने भी देखे,
अभी आप देखेंगे कुछ दिन पहले जम्मू के डीएम साहब आत्महत्या कर लिए, बक्सर के डीएम साहब, ए, बक्सर के डीएम साहब शायद है ना, और एसडीओ साहब, तो वो किसके तहत, किसके से प्रताड़ित होकर आत्महत्या कर बनाया था।
उन्होंने वीडियो भी बनाया।
तो इसलिए अब नहीं कहा जा सकता है। हाँ, एक समय परिस्थितियाँ थी जो महिलाओं को प्रोटेक्शन की ज़रूरत थी, बच्चों को प्रोटेक्शन की ज़रूरत थी, आज भी है, बहुत सारी महिलाएं हैं, ऐसा नहीं है कि सब ये हो गई है, बहुत सारे महिलाएं हैं जिनको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, लेकिन हम यही कहेंगे कि महिलाएं भी तो इनका दुरुपयोग न करें और पुरुष भी अपनी मर्यादा में रहें, ये दोनों के लिए है।
बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया और बात किया इस टॉपिक पे। आगे और भी जो चर्चाएं चलेंगी तो हम जरूर आपके पास आएंगे। शुक्रिया।
ओके, धन्यवाद।
देखिए ये संजय विराट जो कि अधिवक्ता, फेमस अधिवक्ता हैं, काफ़ी पॉपुलर भी हैं और अच्छा नॉलेज भी रखते हैं ये लॉ के बारे में। तो हम लोग जानकार हैं नहीं, तो हम लोग सोचे कि चलिए ये जो चल रहा है प्रकरण तो आप लोगों को भी जानकारियाँ दे दे, आम लोगों के लिए भी जानकारियाँ हैं। ये सिर्फ रिलेट पवन सिंह और ज्योति सिंह से मत कीजिएगा, क्योंकि कई सारे मामले आते हैं जो छिप जाते हैं, कई सारे मामले जो आते हैं वो हेडलाइन खबर नहीं बनते हैं। तो वो उन सारे लोगों को ये खबर डेडिकेटेड है, उन सारे लोगों के लिए ये खबर है कि जानकारी ज़रूर रखनी चाहिए कि आखिर तलाक है क्या, तलाक क्यों होता है, हिंदू और मुस्लिम में तलाक क्या कुछ होता है, ये सारी चीज़ें समझाएं इन्होंने। तो खबर इतना ही, बाकी आप देख रहे थे AshaEkBharat. जरूर बताइएगा आपको खबर कैसी लगी। आपका प्यार समर्थन लगातार मिल रहा है, इसके लिए आप सभी का शुक्रिया, धन्यवाद। मैं रैना सिंह, सहयोगी रोशन गुप्ता के साथ आरा भोजपुर Bihar. ये खबर आप हमारे Facebook चैनल पर देख रहे हैं तो ज़रूर हमारे Facebook चैनल को लाइक और फॉलो कर लीजिएगा। हमारे Youtube पे देख रहे हैं तो Youtube को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा। Instagram पे भी हमारा आप चैनल आ चुका है, वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं और Twitter पे भी आप फॉलो कर सकते हैं। जय हिंद, जय Bihar.
आपका अपना AshaEkBharat को सब्सक्राइब करिए भैया, और साथ ही साथ बेल बटन दबाना ना भूले, क्योंकि बेल बटन दबाइएगा तभी तो खबर फटाफट पाइएगा।